Hello guys, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हो Chroma tech यूट्यूब चैनल और ये है Pixel एक्सपीरियंस का latest Android 11 based beta ROM जिसको मैंने Redmi Note 5 Pro के ऊपर यहाँ पे जो है इंस्टॉल कर रखा है और आज पूरा दिन इसको यूज़ किया है, गेमिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पे टेस्ट कर ली है। तो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा क्या फीचर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं और अगर आप इसको इंस्टॉल करोगे तो क्या बेनिफिट्स आपको यहाँ पे इस रोम के देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर आप चैनल पे न्यू आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और अगर आपको वीडियोस पसंद आती है तो लाइक ज़रूर से करना। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके लॉन्चर की। तो यहाँ पे लॉन्चर ऑफ कोर्स आपको मिलता है Pixel का Android 11 के ऊपर बेस्ड और कुछ ये सेटिंग्स आपको देखने को मिलती है। और लॉन्चर की अगर बात करें तो आप app open and closing speed यहाँ पे चेक कर सकते हो, काफ़ी फास्ट आपको ये देखने को मिलता है। रोम काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिलेगी, कोई भी आपको लैग वगैरह यहाँ पे यूआई के अंदर नहीं फेस करना पड़ेगा। और आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी अच्छा रैम मैनेजमेंट वगैरह भी आपको देखने को मिलता है। स्मूथ एनिमेशंस आप यहाँ पे एंजॉय कर सकते हो और काफ़ी अच्छा खासा आपको यहाँ पे रैम मैनेजमेंट साथ में मिलेगा। स्क्रीनशॉट और सिलेक्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिलता है और लेफ्ट साइड के अंदर आपको गूगल कार्ड्स का ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है। अब डिवाइस के सर्टिफिकेशन की बात करेंगे, सो आपका जो डिवाइस है वो यहाँ पे आउट ऑफ द बॉक्स आपको सर्टिफाइड देखने को मिलता है। सो आपको रूट करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आप रूट करोगे तो लेटेस्ट मैजिस्क यूज़ कर सकते हो 21.4 को। और अगर सेफ्टी नेट की बात करें तो सेफ्टी नेट आपका यहाँ पे टेस्टेशन फेल आ जाता है। सो इन केस अगर आप रूट करोगे तो आपको मैजिस्क हाइड को इनेबल करना पड़ेगा बैंकिंग ऐप्स को यूज़ करने के लिए। सो इतना ही आपको यहाँ पे जो है बेनिफिट्स इस रोम के यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे कुछ इस तरीके से। और अगर स्टॉक कैमरा की बात करें तो आपको MIUI 11 के ऊपर बेस्ड कैमरा देखने को मिलता है, जिसके अंदर वीडियो आप मैक्सिमम 4K 30 FPS तक शूट कर सकते हो। और काफ़ी सारे और भी फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं फ़ोटो वगैरह के अंदर, और काफ़ी मोड्स आप यहाँ पे जो है एक्सेस कर सकते हो। जी कैम 7.4 की बात करें तो ये मैं यहाँ पे काफ़ी अच्छे से यूज़ कर पा रहा हूँ और वीडियो वगैरह आप यहाँ पे भी निकाल सकते हो। देन स्लो मोशन भी आपका यहाँ पे काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। और रेस्ट हमारे पास एक और कैमरा है टी आर कैमरा, तो उसको भी चेक कर लेते हैं, तो वो भी आपका काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्किंग है। और स्लो मोशन आप यहाँ पे भी शूट कर सकते हो। तो तीनों ही कैमरास को आप डेफिनेटली इस रोम के ऊपर विदाउट एनी इश्यूज यूज़ कर पाओगे। सो, ये वाला जो Pixel एक्सपीरियंस है ये आपको सिर्फ नॉर्मल वर्जन देखने को मिलता है Android 11 के ऊपर बेस्ड। तो कुछ ज़्यादा आपको फीचर्स तो नहीं मिलेंगे बट अच्छी खासी स्टेबिलिटी यहाँ पे मिल जाएगी। Android 11 का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल आपको बिल्कुल लेटेस्ट जनवरी का देखने को मिलता है। और कर्नल आप यहाँ पे देख सकते हो मिनिमल आर आर वन या फिर कुछ इस टाइप से आपको नेम यहाँ पे देखने को मिलता है। और अगर बिल नंबर की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो Pixel experience wired official beta आपको देखने को मिलता है। बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट मैंने यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ और कोई भी मुझे जो है इशू फेस करना नहीं पड़ा। उसके बाद सिस्टम अपडेटर आपको यहाँ पे मिलता है, तो आप यहाँ से प्रीवियस अपने कोई भी रोम के ऊपर हो या फिर इस रोम के प्रीवियस अपडेट के ऊपर हो तो यहाँ से ओटी अपडेट कर सकते हो। सिस्टम नेविगेशन के अंदर आपको कुछ ज़्यादा फीचर्स नहीं देखने को मिलते क्योंकि ये जो रोम है ये प्योर स्टॉक एंड्रॉयड के ऊपर बेस्ड है, तो कुछ फीचर्स आपको यहाँ पे मिसिंग मिलने वाले हैं, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। उसके बाद फिंगरप्रिंट का सपोर्ट मिल जाता है, बट फेस अनलॉक आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलता। और फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाती है। बाकी ऑलमोस्ट सभी चीज़ें आपको यहाँ पे अपडेटेड देखने को मिलती हैं। स्टाइल्स एंड Wallpaper का लुक भी आपको बिल्कुल लेटेस्ट मिलेगा और Wallpaper के अंदर जाके आप ऑन डिवाइस वॉलपेपर्स को और भी जो है अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हो। सो काफ़ी सारी चीज़ें आपको ट्वीक करने के लिए मिल जाती हैं। आप जैसे ही यहाँ पे प्लस आइकन के ऊपर जाओगे, यहाँ पे कस्टम प्रीसेट्स को जो है सेट कर सकते हो। काफ़ी सारे फॉन्ट्स आपको मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से। नेक्स्ट करोगे तो आइकन्स आपको Pixel 5 से देखने को मिल जाती हैं और कलर्स भी आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, देन आइकन शेप भी चूज़ कर सकते हो। तो अपने अकॉर्डिंगली इन चीज़ों को आप कस्टमाइज़ कर सकते हो जैसा भी आपको करना हो। और कुछ प्री सेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से, तो आप इनको भी जो अपने अकॉर्डिंगली अप्लाई कर पाओगे। देन बात करें टैप टू वेक की, तो वो भी आपको मैं चेक करवा देता हूँ। टैप टू वेक आपका वर्किंग है, बट टैप टू स्लीप आपका यहाँ पे वर्क नहीं करता। उसके बाद एम्बिएंट डिस्प्ले के अंदर आप यहाँ पे कुछ चीज़ों को इनेबल कर सकते हो और लॉक स्क्रीन के अंदर भी आपको कुछ ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाते हैं। अब बात करेंगे यहाँ पे नाइट लाइट की, तो ये भी आपका काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। नाइट लाइट के अंदर आपको इशू नहीं आने वाला। डार्क थीम आप इनेबल कर सकते हो। सो यहाँ पे सभी जो कॉमन चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। अब साउंड का पैनल भी आपको सेम यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है, तो आप इसको भी कस्टमाइज़ वगैरह कर सकते हो। अगर बैटरी की बात करें तो बैटरी काफ़ी अच्छी है, कोई भी मुझे ज़्यादा इशू नहीं आया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बैटरी बैकअप मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से मेरा बैटरी बैकअप है। और इसके ऊपर पबजी वगैरह एन टू टू बेंचमार्क या फिर सबवे सर्फर और कुछ नॉर्मल जो है ऐप्स को भी मैंने यूज़ किया है। और थ्री आवर टेन मिनट्स का जो है स्क्रीन ऑन टाइम मिला। और लेफ्ट यहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्टी फोर परसेंट जो है बैटरी लेफ्ट है। और जो चार्जिंग स्पीड है 18 वॉट फास्ट चार्जर से वो काफ़ी अच्छी है, वहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। सो फास्ट चार्ज आप यहाँ पे इस रोम के ऊपर कर सकते हो, आपको बिल्कुल भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगी। सो, ये वाला जो अपडेट है ये एक बीटा बिल्ड है, तो काफ़ी सारे बग्स भी आपको फेस करने पड़ सकते हैं। माइनर बग्स आपको फ़िलहाल फेस करने पड़ेंगे और काफ़ी सारे फिक्सेस आपको मिलते हैं। आप जब ऑफिशियल साइट के ऊपर जाओगे तो वहाँ पे आपको चेंज लॉग इसका मिल जाएगा। और आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, आपका जो स्टॉक डायलर है वहाँ पे आपको कोई कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं मिलता, क्योंकि ये वाला जो डायलर है वो गूगल की ओर से आपको मिलता है। वीडियो कॉलिंग आपका वर्क नहीं करता, वाईफाई डिस्प्ले भी आपका यहाँ पे ब्रोकन है और वाईफाई कॉलिंग भी आपका वर्क नहीं करता एज ऑफ now. तो वो चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। बाकी ऑलमोस्ट आपको काफ़ी अच्छी रोम देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छी खासी स्टेबिलिटी इस रोम के अंदर आपको मिलेगी। अब एन टू टू बेंचमार्क स्कोर की बात करें सो जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी है इसके स्टॉक कर्नल के ऊपर। और आप यहाँ पे जो है एन टू टू बेंचमार्क का स्कोर देख सकते हो, वन लाख फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास आपको स्कोर मिलता है, जिसके ऊपर आप गेमिंग भी अच्छी खासी कर सकते हो। जीपीयू स्कोर भी आपको अराउंड ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास मिलता है। सो गेमिंग के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, बट बहुत ज़्यादा हार्डकोर गेमर हो तो डेफिनेटली ये रोम आपको मैं फ़िलहाल नहीं रिकमेंड करूँगा। आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हो और मैं गेम प्ले भी आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो गाइज़ अब यहाँ पे बात करेंगे पबजी परफॉर्मेंस की। सो पबजी परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छी लगी इस अपडेट की। सो डेफिनेटली अगर आप एक गेमर हो या फिर हार्डकोर गेमर के लिए तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करने वाला, क्योंकि एंड्रॉयड 10 जितनी आपको स्टेबिलिटी अभी जो है गेमिंग के अंदर नहीं मिलती, बट अच्छी खासी गेमिंग आप इस रोम के ऊपर कर सकते हो। गेम प्ले आपकी आंखों के सामने है और ये जो गेम प्ले है वो स्मूथ प्लस एक्सट्रीम के ऊपर है या फिर नाइन्टी एफ पी एस इसको बोल सकते हो। देन बैलेंस के साथ आपको मीडियम और एच डी का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता। जो स्टॉक सेटिंग्स है वो आपको स्मूथ प्लस मीडियम तक ही मिलती है, बट आप 90 एफ पी एस के ऊपर विदाउट एनी इश्यूज यहाँ पे गेमिंग कर सकते हो। थोड़ा सा बैटरी ड्रेन ज़्यादा ज़रूर से होगा, बट कोई भी आपको दिक्कत गेमिंग के अंदर नहीं आएगी। अच्छी खासी आपको जो है स्मूथनेस इस रोम के अंदर देखने को मिल जाती है। सो डेफिनेटली आप इस रोम को ट्राई कर सकते हो। गेमिंग के लिए आपको यहाँ पे कोई भी निराशा नहीं होगी। सो काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पे स्टेबिलिटी देखने को मिल जाती है। सो, अब बात करेंगे इसके फ्लैशिंग मेथड की। आप सबसे पहले ऑरेंज फॉक्स रिकवरी ओपन करोगे, उसके बाद वाइप के अंदर आके Dalvik cache system vendor data इन सबको स्वाइप टू वाइप करना है। देन आपको लेटेस्ट फाइल को डाउनलोड करके इसको सिलेक्ट करना है और आप डायरेक्टली इसको फ्लैश कर सकते हो। और मैं आपको जिप यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हो पिक्सल एक्सपीरियंस वायरेड 11 पॉइंट और साथ में आपको डेट देखने को मिल जाती है। सो इसको सिलेक्ट करोगे और इसको डायरेक्टली फ्लैश कर दोगे। फ्लैश करने के बाद डिवाइस आप अपना सिंपली रीबूट कर सकते हो। और फर्स्ट बूट के बाद आप अगर रूट करना चाहते हो तो लेटेस्ट मैजिस्क 21.4 यूज़ कर सकते हो। सो इस वीडियो के लिए गाइस बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर देना। अगर आप चैनल पे न्यू आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना यार। और मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।